ने बतलाएं, रहा प्रहो का एक ही नारा, मानो थाव प्राण से प्यारा, सुनो सुनाते हम वा तुम को, जिसे सुनाया प्रहुने हम को, कृशी करो या रिशी बनो तुम, कृशी करो या रिशी बनो तुम दया धर्म को पास रखो तुम, अगर संत नहीं बन पाते तो किसान अगर संत नहीं बन पाते तो किसान बन कर जीवनाशी को, किन्तो आज के भारत वाशी, कृषी कार को कहते बाशी, खेती करने में हिंसा है, आइसी सबकी ही मनसा है, किन्तो सुनो तुम मैं बतलाता किसान का जीवन क्या होता, किसान भारी भोला भाला नहीं जानता ओगो टाला, परमशुद्ध वो शाका हारी प्राण मात्र के करुणा धारी, गो माता है उसकी माता और बैल है उसका भ्राता, किसान के संतान पेड़ है, किसान के सब नियम मेड़ है, खेती उसकी धर्म की शाला कभी न लगता वहाँ पे किन्तों आज के ये व्यापारी सता रहे हैं किसान को भारी और उनी को खाकर उनी को मारे कई से निर्लई ये हत्यारे यही बात में सदा सोचता आज आप से यही पूछता किसान खेती ये दिना करता सोचो दुनिया का क्या होता बचे चाहे बूडे या हो बचे चाहे निर्दन या हो अच्छे चाहे पुरुष या हो नारी चाहे जनता या व्यापारी चाहे संत महराजा हो चाहे पशिवो पक्षी सारे बिना अन के ए बेचारे तडप तडप कर मर ही जाते ब्रह्मा भी ना बचान पाती सुनो और भी क्य क्या एक संब्सक्ति का पत क्यों है नीचा उसको मैं नें यही बताया सही बात ही उसे जताया जो होता है सबसे नीचा वही उटाता सबको उचा जो होता है सबसे नीचा वही उटाता सबको नीचा भले पेर सब उपर वरते किंतु जड़े नीचे ही रहते अगर पेड की जड़े ना होते पेड का भी ना खड़े ना होते इस देश का किसान जड़ है इस देश का किसान ग कावे के सान है और सच पूछो तो मैं बतलाता इस धर्ति की जान के सान है धर्ति पर भगवान के सान है बास